फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको angel broking से delivery share को कैसे बेचा जाता है सिखाने वाला हूँ। अगर आपने भी angel one के अंदर delivery share रख रखे हैं या फिर आपने काफ़ी समय से उस शेयर को होल्ड कर रखा है, बाय करके छोड़ दिया था और अब आप उसे sell करना चाहते हो तो कैसे करोगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको एंजल एप्लीकेशन को यहाँ पे जो angel one की है उसे यहाँ पे ओपन करना है। कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे गाइस बेसिकली आपका जो एम पिन है वो यहाँ पे डालना है, तो मैं यहाँ पे एम पिन को फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद में गाइस इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पे एम पिन डालोगे तो आपके पास होम इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पे गाइस सबसे पहले आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो angel one का जो इंटरफेस है वो चेंज हो चुका है, तो आपने अभी तक angel one को अपडेट नहीं किया है तो अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद में कुछ इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आएगा। यहाँ पे गाइस आपको करना क्या है कि सबसे पहले जो भी आप लाइक यहाँ पे जो शेयर्स आपने होल्ड कर रखे हैं वो देखना चाहते हो तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है प्रॉफिट यहाँ पे देख सकते हो, पोर्टफोलियो यहाँ पे दिखाई देगा। तो इस पोर्टफोलियो वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक करोगे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब बेसिकली गाइस यहाँ पे जो पोर्टफोलियो हमारा ओपन हुआ है वो बेसिकली यहाँ पे क्या हुआ है कि यहाँ पे दो तरह का पोर्टफोलियो है। यहाँ पे पहले क्या होता था कि वन पोर्टफोलियो शो करता था, लेकिन जब से angel one ने अपडेट किया यहाँ पे दो पोर्टफोलियो है। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ऊपर में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इक्विटी यहाँ पे है और दूसरा म्यूचुअल फंड, ये दोनों का यहाँ पे मैंने ऑल पे सेट कर रखा है। तो आप आपने जो शेयर्स बाय कर रखे हैं देन उसे आपने होल्ड कर रखा है वो होगा इक्विटी में। कहाँ पे? इक्विटी में। तो हम क्या करेंगे, इक्विटी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इक्विटी में हमारा जो यहाँ पे इक्विटी हमने डाल रखा है उसमें कितने यहाँ पे इक्विटी पे क्लिक किया, कितने रुपए हमने इन्वेस्ट किए थे, एक सौ पच्चीस रुपये इन्वेस्ट किया था, कितने हो चुके हैं, एक सौ चालीस रुपये हमारे यहाँ पे हो चुका है। लेकिन गाइस यहाँ पे पहले ज़्यादा शो कर रहा था, अब कम शो कर रहा है, तो उसका रीज़न भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो म्यूचुअल फंड है इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे जो म्यूचुअल फंड मैंने इन्वेस्ट कर रखे हैं वो यहाँ पे शो होगा। अब गाइस ये तो म्यूचुअल फंड का हो गया, हम क्या करेंगे, इक्विटी पे ही वापस से दोबारा से क्लिक करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे शेयर्स को delivery शेयर्स हमने होल्ड कर रखे हैं इसे हम बेचेंगे यानी कि sell करेंगे। sell कैसे करेंगे, यहाँ पे आपको सबसे पहले इक्विटी पे क्लिक कर देना है। अगर आपके इस पे ऑल पे सिलेक्ट है तो इस तरीके से शो होगा, टोटल यहाँ पे शो होगा, जितने भी आपने म्यूचुअल फंड और स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रखे हैं वो सारे यहाँ पे दिखाई देंगे। मेरे सात सौ चौबीस रुपये इन्वेस्टमेंट है, बाकी म्यूचुअल फंड और ये स्टॉक्स के दोनों के जोड़ के यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं। लेकिन हम सिर्फ स्टॉक्स के अगर देखें तो यहाँ पे स्टॉक्स के लिए यहाँ पे इक्विटी दी गई है, तो इक्विटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा बैलेंस है वो कितना रहेगा, मात्र एक सौ पच्चीस रुपये हमने इन्वेस्ट किया था वो यहाँ पे शो कर रहा है और करंट वैल्यू एक सौ चालीस, एक सौ इकतालीस रुपये यहाँ पे हो रही है। तो हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। सेल करने के लिए मैंने तीन स्टॉक्स को होल्ड कर रखा था, पहला येस बैंक का हुआ है, दूसरा ये है और तीसरा आइडिया का है। तो मैं यहाँ पे येस बैंक का शेयर को बेचना चाहता हूँ। काफ़ी समय से मैंने इसको होल्ड कर रखा है लेकिन इसमें कोई फ़र्क नहीं आया, इस वजह से मैं इसे यहाँ पे बेचना चाहता हूँ। तो जो भी बेचना चाहते हैं वो यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हो कितने शेयर हैं, एक शेयर है, तो मैं इस पे येस बैंक पे क्लिक करूँगा। जैसे ही येस बैंक पे क्लिक करोगे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब गाइस यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान देना है कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो सोलह रुपये था, मार्केट वैल्यू सत्रह रुपये है, क्वांटिटी हमारी एक है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सेल करूँगा। तो सेल करने के लिए यहाँ पे नीचे में सेल का एक ऑप्शन दिया गया है, इसी पे हम क्लिक करेंगे। रेड यहाँ पे रेड में, तो सेल पे हमने क्लिक किया। कितने स्टॉक्स हैं वो यहाँ पे डालना है। मेरा एक स्टॉक्स है तो मैं एक पे क्लिक कर देता हूँ। किस करंट पे बेचना चाहता हूँ, जैसे मार्केट लिमिट हो गई या फिर मार्केट, तो मैं मार्केट पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे डिलीवरी और इंटरडे, तो यहाँ पे अधिकतर आपने होल्ड किया है तो डिलीवरी पे ही क्लिक करना है। मैं डिलीवरी पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मार्केट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद में जैसे ही मैंने मार्केट पे क्लिक कर दिया, यहाँ पे स्टॉक्स कितना बेचना चाहता हूँ, मेरे पास एक स्टॉक्स है तो मैं एक बेचना चाहता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो कितना यहाँ पे पड़ा हुआ है वो भी यहाँ पे दिख जाएगा। सेल करने के लिए नीचे एक सेल का ऑप्शन आ रहा है गाइस, इस सेल वाले जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे इस तरीके से यहाँ पे ऑप्शंस आ जाएंगे। अब गाइस बेसिकली ये क्या बोल रहा है कि आपको जो है इसे बेचने के लिए जो सी डी एस एल को वेरिफिकेशन करना होगा और एक टी पिन आपको जनरेट करना होगा। टी पिन गाइस हमारे पास अभी फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है, तो हम सबसे पहले टी पिन को जनरेट करेंगे। तो टी पिन को जनरेट कैसे करेंगे, जनरेट टी पिन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे बोलेगा कि प्रोसीड, तो प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड करेंगे यहाँ पे बोल रहा है ओ टी पी आएगा वेरिफिकेशन के लिए, तो यहाँ पे इंटर देख सकते हो टी पिन, टी पिन के लिए वेरिफिकेशन होगा यहाँ पे। तो हमारे पास जो है एसएमएस आ चुका है, यहाँ पे वो एसएमएस हमें यहाँ पे डालना होगा। एसएमएस यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, देख सकता हो यहाँ पे मैंने जो ओटीपी आया है वो यहाँ पे फिलअप करना है, आपके जो भी रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर है उस पर, और वेरीफाई कर देना है। उसके बाद में ईमेल पे एक वो, वो जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे शेयर किया जाएगा कि आपका जो ओटीपी है वो यहाँ पे डालना है। तो मैं ओटीपी दोबारा से यहाँ पे फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद में वेरिफिकेशन करता हूँ। वेरिफिकेशन देख सकता हो स्टेटस सक्सेसफुल हो चुका है। देन ऑथेंटिकेशन हमारा यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। देन यहाँ पे मैं कंफर्म पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करता हूँ, ऑर्डर प्लेस एंड यहाँ पे एग्जीक्यूट हो चुका है। ठीक है, हमारा जो टी पिन है वो बन चुका है और टी पिन हमारा आ चुका है। हमने जो टी पिन डाला था वो शुरू में डाल दिया था और अब जो हमारा पोजीशन है वो कट चुकी है। अगर यहाँ पे मैं देखूँगा, यहाँ पे अगर मैं देखूँगा पोर्टफोलियो में चलता हूँ, देन इक्विटी पे चलता हूँ, देन यहाँ से मेरा येस बैंक का जो शेयर है वो अभी भी यहीं पे शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पे जो ज़ीरो लिखा रहा है, यहाँ पे पहले एक लिखा रहा था, वो यहाँ से गायब हो चुका है। अब कहाँ पे आया है, चलिए यहाँ पे देखता हूँ मैं। यहाँ पे इसको यहाँ पे मैं अकाउंट्स वाला ऑप्शन पे जो अकाउंट्स दिया गया है इस अकाउंट्स पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरा जो पैसा है वो यहाँ पे क्रेडिट हो चुका है। देख सकते हो trading बैलेंस के अंदर शो हो चुका है। मेरे यहाँ पे नौ रुपये थे गाइस और अब यहाँ पे तेईस हो चुके हैं। मेरा जो बैलेंस है वो यहाँ पे आ चुका है। इसमें से अस्सी परसेंट अमाउंट आ जाता है। उसके बाद में जो बाकी का बीस परसेंट अमाउंट है वो कल आ जाएगा। और यहाँ पे बात आती है गाइस कि ये सेल हुआ है या नहीं हुआ है, तो ये सेल हो चुका है। यहाँ पे आपको ऑर्डर से में आना है, जो ऑर्डर से दिया गया है इसमें आपको आना है और यहाँ पे आपका जो माइनस शेयर है वो दिखाना चाहिए। यहाँ पे वन शेयर माइनस में है क्योंकि हमने इसको बेच दिया है। इसको यहाँ पे कुछ भी छेड़छाड़ आपको नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, यहाँ पे सेल का ऑप्शन आ चुका है, हमने सेल पे लगा दिया है। बेसिकली हम इसको सेल करते हैं तो भी यहाँ पे दिखाई देता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। बस आपका जो यहाँ पे सेल हो चुका है। उसके बाद में जो एम पिन आपका आया है वो आपको एसएमएस के थ्रू आपके रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पे मिल चुका है। मैंने जो शुरू में एम पिन डाला था वो यहाँ पे एम पिन था गाइस, और यहाँ पे जो टी पिन है, सॉरी यहाँ पे टी पिन है वो शुरू में मैंने डाला था, वो मेरे रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पे आया था। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे आपका जो टी पिन है वो आपके रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पे सेंड कर दिया जाएगा। बेसिकली टी पिन सिक्स नंबर का होता है, सिक्स डिजिट का। तो जो भी आपका रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर है उस पर चेक कर लीजिए। उसके बाद में अगर उस पर नहीं आता है तो आपको ईमेल के ज़रिए ईमेल आईडी पर भी शेयर कर दिया जाएगा। और आई होप अब आप समझ चुके होंगे कि कैसे यहाँ पे टी पिन के ज़रिए यहाँ पे डिलीवरी शेयर को यहाँ पे जो है सेल किया जाता है। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जो पोर्टफोलियो है इसी पे आना है। उसके बाद में जिस भी शेयर को आप यहाँ पे जो है सेल करना चाहते हैं उस पर सेल पे क्लिक करिए। कितने शेयर को आप सेल करना चाहते हैं मार्केट के हिसाब से सेल वाले पे क्लिक करना है। और यहाँ पे जिस जैसे कि आपने आज सेल किया है कोई शेयर को तो सिर्फ एक बार टी पिन मांगेगा, फिर आप दिन भर में कितने ही शेयर को आप यहाँ पे जो है सेल कर सकते हो। ऐसा करने से गाइस यहाँ पे टी पिन सिर्फ एक बार के लिए वेरिफिकेशन मांगा जाएगा, फिर आप दिन में यहाँ पे जितने भी शेयर को बेचोगे टी पिन नहीं मांगेगा। और अगर आपको टी पिन आप भूल जाते हो या फिर कहीं है तो आपको टी पिन को नोट डाउन कर लेना है, क्योंकि टी पिन बना यहाँ पे शेयर्स को यहाँ पे जो है हम सेल नहीं कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना।